हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि vegan diet से एफिशिएंट weight loss कैसे होता है, क्या फायदे और नुकसान है इस डाइट के, आपको इसे कैसे फॉलो करना चाहिए और वीडियो के एंड में हम एक सैंपल डाइट भी बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आजकल vegan meal plan बहुत पॉपुलर है और आपने सुना होगा कि इसे कुछ सेलिब्रिटीज भी फॉलो करते हैं, जैसे विराट कोहली, कंगना रनौत। अब इस डाइट प्लान में कोई भी एनिमल प्रोडक्ट नहीं खाते, जैसे मीट, एग्स, डेयरी प्रोडक्ट या हनी यानी शहद, क्योंकि वो भी एनिमल प्रोडक्ट में ही आता है। इसमें सिर्फ प्लांट बेस्ड फूड खाते हैं, जैसे फ्रूट्स, ड्राई फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, दाल, होल ग्रेन्स जैसे चावल और गेहूं। अब वेजिटेरियंस के लिए कोई नई चीज नहीं है, बट अगर आपको vegan meal plan follow करना है तो दूध, दही और डेयरी प्रोडक्ट्स को भी छोड़ना पड़ेगा। vegan meal plan के बेनिफिट्स हैं कि जब आप फ्रूट्स, वेजिटेबल्स ज्यादा खाएंगे तो आपको फाइबर ज्यादा मिलेगा और फाइबर मिलने से आपको भूख कम लगती है, जिससे आप बार-बार नहीं खाते। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपको कम खाना है, जितनी आपकी डाइट है उतना फूड लेना चाहिए, बस क्या खाना है और कब खाना है वो प्लान करना है। हमें जैसे आदत होती है कि घर में मैगी कोई खा रहा है तो हम भी खा लेते हैं उसके साथ, या दोस्त ने बोला कि बर्गर खाने चलते हैं तो चले गए। अब आप सोचेंगे कि क्या ये एकदम छोड़ना पड़ेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है और ये हम बताएंगे जब हम बात करेंगे कि कैसे इस डाइट को फॉलो करना है। फाइबर खाने का एक और फायदा भी है कि ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। vegan diet से आप कोलेस्ट्रॉल लेवल में भी कंट्रोल कर पाएंगे, जिससे हार्ट हेल्दी रहेगा। अब ये तो हुए फायदे, बट जैसे हर चीज का पॉजिटिव एंड नेगेटिव दोनों होता है तो vegan diet का भी है, क्योंकि इसमें बस प्लांट बेस्ड फूड ही खाते हैं, डेयरी प्रोडक्ट्स भी नहीं खाते, तो कुछ न्यूट्रिएंट्स का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि वो आप अपनी डाइट में जरूर इंक्लूड करें, वरना उसकी डेफिशिएंसी हो सकती है। ये बहुत मुश्किल नहीं है, बस जो आप फूड खाएंगे वो थोड़ा प्लान करना है और बैलेंस फूड लेना है। अब healthy eating and weight loss के लिए आपको इतना तो करना ही पड़ेगा। अगर हम देखें किस किस न्यूट्रिएंट्स का आपको इस डाइट में ध्यान रखना है तो वो है प्रोटीन, जो इंपॉर्टेंट होता है मसल डेवलपमेंट के लिए। इसके सोर्सेज बहुत सारे हैं जो हम रेगुलर खाते हैं, जैसे दाल, राजमा, छोले, ड्राई फ्रूट्स। आप चाहें तो अपनी डाइट में फ्लैक्स सीड्स, चिया सीड्स और ओट्स भी इंक्लूड कर सकते हैं। फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स में भी थोड़ा प्रोटीन होता है तो वो आप खाते ही रहिए। दूसरा है कैल्शियम, जो बोन्स के लिए इंपॉर्टेंट होता है। उसका सब्स्टिट्यूट जो आप ले सकते हैं वो है सोयाबीन, दाल, मटर, बादाम, जिसका आप चाहें तो बादाम मिल्क घर पे बना सकते हैं, वो बहुत अच्छा होता है। चिया सीड्स, सफेद तिल और ग्रीन वेजिटेबल्स जैसे कैबेज, ये भी अच्छे सोर्सेज हैं कैल्शियम के। स्पिनच में भी होता है, बट इसे खाने से आपको कैल्शियम मिलता तो है, बट सही से एब्जॉर्ब नहीं होता बॉडी में, तो इसे मैं कैल्शियम सोर्स में इंक्लूड नहीं करूंगा। अब आते हैं नेक्स्ट न्यूट्रिएंट पर, जो है विटामिन डी।
इसके sources best is sunlight, but आपको ध्यान रखना है कि हफ्ते में दो से तीन बार आपके हाथ और पैर सनलाइट को एक्सपोज हो जाए बीस से तीस मिनट के लिए। अगर आप सोया मिल्क, आमंड मिल्क या कॉर्नफ्लेक्स लाते हैं मार्केट से तो एक बार लेबल देख लेना कि उसमें विटामिन डी भी एडेड है क्या। नेक्स्ट है आयरन। आयरन के लिए बहुत ऑप्शन है, जैसे लोबिया, छोले, दाल, सोयाबीन, फ्लैक्स सीड्स, काजू, स्पिनच, पोटैटोज, पंपकिन सीड्स। तो ये आप अपनी डाइट में इंक्लूड करिए। और लास्ट न्यूट्रिएंट जिसका आपको ध्यान रखना है वो है विटामिन बी ट्वेल्व, जो आपके बॉडी के नर्वस सिस्टम के लिए अच्छा होता है। इसका सब्स्टिट्यूट रॉ वेज फूड्स में नहीं मिलेगा, तो आपको ये उन फूड से लेना पड़ेगा जिसमें एडेड होता है, जैसे केलॉग्स कॉर्नफ्लेक्स या ओट्स। इसके लिए जब भी आप मार्केट जाएं तो लेबल पढ़ लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। अगर आपको अभी तक ये डाइट प्लान इंटरेस्टिंग लग रहा है तो इसको शुरू करने के कुछ टिप्स हैं। पहला है कि इस डाइट का फायदा नहीं होगा अगर आप vegan के नाम पर प्रोसेस्ड फूड जैसे vegan cookies, vegan ice cream जो मार्केट में बहुत आती है, ये सब खाएंगे, या फिर रिफाइंड कार्ब्स जैसे मैदा, ये खाएंगे। आपको एक चीज हमेशा याद रखनी है कि processed food and packaged food raw food से हमेशा बेकार होता है। दूसरा है, एक बार में मत छोड़िए सब कुछ। ऐसा ना हो कि आपने दूध दही सब एक बार में ही छोड़ दिया। धीरे धीरे vegan होना चाहिए। आप धीरे धीरे दूध बंद करिए। जैसे अगर आप डेली लेते हैं तो पहले हफ्ते में पांच दिन लीजिए, दूसरे हफ्ते में तीन दिन, तीसरे हफ्ते में दो दिन और लास्ट वीक में एक बार लीजिए, फिर छोड़ सकते हैं। इससे आप एक महीने में डेयरी प्रोडक्ट्स को छोड़ पाएंगे। कई लोग vegan इसलिए बनते हैं क्योंकि वो नहीं चाहते कि उनके खाने की वजह से एनिमल्स को परेशानी हो, तो वो एनिमल प्रोडक्ट्स एकदम छोड़ पाते हैं। थर्ड और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर आपने vegan शुरू किया है फैट लॉस के लिए या ब्लड शुगर लेवल कम करने के लिए, तो मेरा सजेशन है कि आप फॉलो करिए डाइट। जब दो तीन महीने में थोड़ा weight loss हो जाए तो कुछ दिन, जैसे एक हफ्ता, वापस डेयरी प्रोडक्ट्स ले सकते हैं एंड फिर से सेम vegan diet पर आ जाइए। अगर आप डाइटिंग नहीं करते तो बहुत स्ट्रिक्ट डाइट करने से एक तो बॉडी को परेशानी होती है और आप इंजॉय नहीं करते प्रोसेस को, जो इंपॉर्टेंट है किसी भी डाइट को फॉलो करने के लिए। अगर आप फिर भी स्ट्रिक्ट डाइट लेना चाहते हैं तो ट्राई कर लीजिए। इसमें हमेशा याद रखना कि अपनी बॉडी की सुननी चाहिए। अगर आप ज़्यादा टायर्ड फील कर रहे हैं या फ्रेश नहीं फील कर रहे, इसका मतलब आपको अपने डाइट में कुछ चेंज करने की ज़रूरत है और इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। चलिए अब बनाते हैं एक सैंपल vegan meal plan. अब क्योंकि मील प्लान डिपेंड करता है काफी चीजों पर, हम यहाँ सैंपल मील प्लान बनाएंगे एक मेल जिनकी एज थर्टी इयर्स है एंड वेट सेवेंटी के जी है, एंड फीमेल जो थर्टी इयर्स की है और उनका सिक्सटी के जी वेट है। दोनों अभी कोई डेली एक्सरसाइज नहीं करते। अब weight loss डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी कितना कैलोरीज ले रही है और कितना कैलोरी एक्सपेंडिचर है। इस टॉपिक पर हम बाद में एक वीडियो बनाएंगे, पहले एग्जाम्पल देखते हैं।
अब कोई भी मील प्लान फॉलो करने के तरीके हैं कुछ। पहला है रिलैक्स्ड, जिसे आप इंजॉय करते हैं। दूसरा है आइडियल प्लान, जिसे आप तब फॉलो करते हैं जब आपके पास एक डेडलाइन होती है कि जैसे आपको दो महीने में पतला होना है शादी के लिए। लास्ट है रेस्ट्रिक्टिव, जो बहुत स्ट्रिक्ट होता है और उसे प्रोफेशनल फॉलो करना पसंद करते हैं। हम यहाँ रिलैक्स प्लान बनाएंगे जिसे आप फॉलो कर पाएं, क्योंकि आप हो सकता है आप पहली बार vegan meal plan ट्राई कर रहे हो और इससे आपको फायदा भी हो। सो मॉर्निंग में सबसे पहले आप एक ग्लास गर्म पानी नींबू के साथ पी लीजिए। कभी-कभी आप गर्म पानी के साथ रोस्टेड फ्लैक्स सीड्स भी ले सकते हैं। ब्रेकफास्ट आप साढ़े आठ से नौ बजे तक कर लीजिए। इसमें आप कोई भी दो तरह के सीजनल फ्रूट्स खा सकते हैं और ये बदल बदल के लीजिए जिससे आप बोर ना हो। कुछ देर बाद दलिया, ओट्स या पोहा ले सकते हैं। अगर आपके घर में सुबह सुबह पराठे बनते हैं तो वो भी खा सकते हैं, लेकिन सिर्फ एक ही खाइएगा। अगर फिर भी भूख लगे तो vegetable juice with flax seeds या vegan प्रोटीन शेक ले सकते हैं, वो भी घर में बनाकर। अब ग्यारह बजे के आसपास थोड़े से ड्राई फ्रूट्स जैसे चार बादाम, एक अखरोट ले सकते हैं। लंच में दो रोटी, उसके साथ घर में जो भी बनाओ जैसे दाल, राजमा, छोले, वो ले लीजिए। इसमें घी एक छोटे चम्मच से ज्यादा मत डालिएगा। इसके साथ आप कोई भी ग्रीन वेजिटेबल की सब्जी और सैलेड ले सकते हैं। सैलेड में आप फ्लैक्स सीड्स का पाउडर भी मिला सकते हैं जो अच्छा रहता है। पाँच छह बजे जब थोड़ी भूख लगती है तब आपके पास ऑप्शंस हैं vegetable juice with flax seeds, smoothie with chia seeds, bread and peanut butter. So आप कोई भी कॉम्बिनेशन ले लीजिए। डिनर आपका लाइट होना चाहिए और उसे आठ बजे तक कर लीजिए। उसमें एक रोटी, दाल और सैलेड लीजिए बस। इस मील प्लान से आप दो हफ्ते में ही चेंज देखेंगे और अगर आप इसके साथ तीस से चालीस मिनट वॉक कर लें या थोड़ी एक्सरसाइज कर लें, चाय और कॉफी खाने के आसपास मत लें और अगर बंद कर सकते हैं तो कर दीजिए, तो आपको एक महीने में अच्छे रिजल्ट दिख जाएंगे। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। ये हमारा न्यूट्रिशियस एंड हेल्दी लाइफस्टाइल का पहला वीडियो है और आगे काफी वीडियोस लेकर आएंगे सिमिलर टॉपिक्स पर। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए, जिससे आप अपडेटेड रहें, क्योंकि हम हर हफ्ते दो नई वीडियोस लेकर आते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।